हेलो एवरीवन, मेरा नाम सागर अधिकारी है और आज की इस वीडियो में आप लोगों को मैं 11th class का english का term 2 का syllabus बताने वाला हूँ कि अब आपको क्या-क्या पढ़ना है और क्या-क्या नहीं पढ़ना है। ठीक है, मेरे पास pdf है, इस pdf का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और बेहतर होगा कि आप इन चीज़ों को ना अपनी कॉपी में लिख लें। ठीक है, क्योंकि आपको क्लियर रहेगा कि आपको क्या-क्या पढ़ना है, क्या-क्या नहीं पढ़ना है। बार-बार pdf देखोगे फ़ोन में, कॉपी में रहेगा तो भाई ज़्यादा बेहतर रहेगा। बाकी जैसी आपको सुविधा हो अपने फ़ोन में भी आप pdf भी रख सकते हैं। ठीक है, तो term 2 का हम लोग syllabus देखने वाले हैं। तो सबसे पहला हमारे पास आता है रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन। ठीक है जी, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन आप लोगों के पास टर्म 1 में भी था, term 2 में भी है, सारी बातें सेम है। अनसीन पैसेज और unseen passage for note making and summarising. सबसे पहले जो अनसीन पैसेज आप लोगों के पास होगा वो 8 मार्क्स का होगा। ठीक है, इसमें आपके पास फैक्चुअल, डिस्क्रिप्टिव, लिटरेरी, डिस्कर्सिव और परसुएसिव, ये सारे पैसेज आप लोगों से पूछे जा सकते हैं 8 मार्क्स के लिए। और दो दूसरा पैसेज टाइप आप लोगों के पास होगा, इस बार वो फैक्चुअल पैसेज नहीं होगा जो कि टर्म फर्स्ट में था। आप लोगों के पास इस बार पैसेज तो होगा मगर वो नोट मेकिंग के लिए पूछा जाएगा, समराइजिंग के लिए पूछा जाएगा। नोट मेकिंग, समराइजिंग एक टॉपिक जो है आप लोगों के पास टर्म 1 में नहीं था, इस बार आपके लिए नया होने वाला है। नोट मेकिंग का जो क्वेश्चन आप लोगों के लिए 5 मार्क्स का होगा, तो 8 और 5 आपके पास बन जाते हैं 13। तो ओवरऑल आप लोगों के पास जो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन है वो 13 मार्क्स का होने वाला है। ठीक है, पैसेज वगैरह सेम रहेंगे, एमसीक्यू नहीं है इस बार, सब्जेक्टिव रहने वाला है। और जो दूसरा टाइप आप लोगों के पास पैसेज होगा वो नोट मेकिंग के लिए होगा सिर्फ। ठीक है जी, उसके बाद आप लोगों के पास है creative writing skills and grammar. सबसे पहले इसके अंदर जो कवर होगा शॉर्ट राइटिंग टास्क कवर होगा, जो कि टर्म फर्स्ट में था, आप लोगों से नोटिस पूछा गया था, 3 मार्क्स का था। इस बार नोटिस नहीं पूछा जाएगा क्योंकि term 2 में चीज़ें रिपीट नहीं हो रही ना। तो यहाँ पर हमारे पास पूछा जा रहा है हमसे पोस्टर्स, पोस्टर्स मेकिंग का क्वेश्चन बनता है, 3 मार्क्स का आपसे पूछा जाएगा शॉर्ट राइटिंग में क्लास 11th में। और दूसरा आप लोगों के पास होगा लॉन्ग राइटिंग टास्क। इसमें क्या है आप लोगों के पास आएगी official letters, example to school college authorities regarding admissions, school issues, requirements, suitability of courses. तो आप लोगों के पास ये लेटर आपको देखने को मिलेगी जो आप लोगों के पास टर्म फर्स्ट में था ना कि इंक्वायरी करनी है भाई, कंप्लेंट करनी है, इन्फॉर्मेशन या ऑर्डर प्लेस करना है या रिप्लाई करना है, वो नहीं है। इस बार कुछ नया आप लोगों के पास है। लेटर तो सेम रहेगा, फॉर्मेट तो सेम रहेगा, बट टॉपिक चेंज है। आप लोगों को स्कूल को लिखने होंगे या फिर कॉलेज अथॉरिटीज़ को लिखनी होंगी। एडमिशन के बारे में हो सकता है, कोई स्कूल का इशू हो सकता है, कोई रिक्वायरमेंट आप लोगों को है, कोई कोर्स की आपको सुटेबिलिटी पूछनी है, तो ये सारी बातें आप लोग यहाँ पर इस बार लिखेंगे लेटर के फॉर्म में। आप लोगों के पास ये वाला जो क्वेश्चन होगा वो 5 मार्क्स का होने वाला है।
इसमें आपके पास एक ऑप्शन रहेगा डिबेट। टर्म फर्स्ट में आप लोगों के पास स्पीच थी, term 2 में हम लोगों के पास डिबेट है, ठीक है। लेटर और डिबेट में आपके पास ऑप्शन होगा। ये वाला क्वेश्चन आप लोगों के पास 5 मार्क्स का बनेगा। ग्रामर हम लोगों की भाई बिल्कुल सेम है, जो आपने टर्म फर्स्ट में पढ़ा था term 2 में बिल्कुल सेम पढ़ना है। बट टर्म 1 में आप लोगों के पास एमसीक्यू थे ना, इस बार एमसीक्यू नहीं होंगे। क्या क्या Topics आप लोगों के पास है, डिटर्मिनर्स है, टेंसेस है, रीऑर्डरिंग ऑफ सेंटेंसेस है, जो कि आपके पास टर्म 1 में भी था। तो 3 नंबर का पोस्टर है, 5 नंबर की लेटर और डिबेट में ऑप्शन मिलेगा, 4 नंबर की आपके पास ग्रामर हो जाती है। ये टोटल आप लोगों के पास कितना बन गया, 12 बन गया। तो ऊपर आप लोगों के पास 13 और 12 आपके पास कितना बन जाता है, 25 बन जाता है। ठीक है जी, अब हमारे पास आ जाती है लिटरेचर की बात कि हमें लिटरेचर में क्या-क्या पढ़ना है। जैसे कि आप जानते हैं भाई, आप लोगों के पास दो किताबें हैं, एक है हॉर्नबिल और एक का नाम है स्नैपशॉट्स। हॉर्नबिल आप लोगों के पास 9 मार्क्स की होगी और 6 मार्क्स की आप लोगों के पास स्नैपशॉट्स होगी। टोटल आपका बन जाता है 15। 25 में जब आप 15 ऐड करते हैं तो आपके पास बन जाते हैं 40। हॉर्नबिल में से सबसे पहली पोएम जो आपको पढ़नी है वो पढ़नी है the voice of the rain, ठीक है। फिर एक चैप्टर आपको पढ़ना है the ailing planet the green movements role, ये आपको चैप्टर पढ़ना है। अगर किताब आपके पास है, किताब में निशान लगा लीजिए या pdf रख लो या कॉपी में लिख लो, जैसा आपको सुविधा हो, मैंने आपको बोल दिया है भाई। और एक और चैप्टर आपको पढ़ना है जो कि प्ले की फॉर्म में नाटक है, उसका नाम है द ब्राउनिंग वर्जन। फिर एक पोएम आपको एक और पढ़नी है, वो है चाइल्डहुड। एक पोएम चाइल्डहुड वाली थी और एक पोएम आपके पास the voice of the rain थी। और एक चैप्टर और पढ़ना है आप लोगों को सिल्क रोड। ये है भाई हॉर्नबिल से आपको क्या-क्या पढ़ना है। टर्म फर्स्ट में जो आया दोबारा नहीं पढ़ना, और ये जो चैप्टर की लिस्ट आपको लिखी हुई यही पढ़ना है, यही सिर्फ दो पोएम आप लोगों को पढ़नी है। और सिंपली अगर कुछ डिलीटेड है, अगर कुछ नहीं भी पढ़ना है, तो अगर वो चैप्टर का नाम यहाँ पे नहीं लिखा ना, तो वो चैप्टर आप मत पढ़ना, ठीक है। वो चैप्टर नहीं पढ़ना, जो लिखा है सिर्फ और सिर्फ वही आएगा। तो हॉर्नबिल से क्लियर है। अब उसके बाद आप लोगों के पास दूसरी बुक आती है, दूसरी बुक आप लोगों के पास है स्नैपशॉट्स। सिर्फ 3 चैप्टर पढ़ने हैं हम लोगों को यहाँ से। एक का नाम आप लोगों के पास है एल्बर्ट आइंस्टाइन एट स्कूल, जो कि चैप्टर है, और एक आप लोगों के पास एक मदर्स डे जो कि प्ले है, और एक बर्थ आप लोगों के पास, ये भी एक चैप्टर होने वाला है। स्नैपशॉट्स आप लोगों को सिर्फ 3 चैप्टर पढ़ने हैं। दोबारा से मैं कह रहा हूँ कि भाई जो टर्म फर्स्ट में था दोबारा बिल्कुल नहीं पढ़ना, रिपीट नहीं करना। और अगर किसी चैप्टर का नाम यहाँ पे इस वाली लिस्ट में, इस वाले कॉलम में नहीं लिखा हुआ तो वो आपको सिंपली नहीं पढ़ना है, ठीक है। 3 चैप्टर स्नैपशॉट्स के। तो भाई ये आपके पास 40 मार्क्स कवर हो गए हैं, पूरा आपको मैंने आइडिया दे दिया है क्या क्या आप लोगों को पढ़ना है। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन आप लोगों के पास 13 मार्क्स के लिए, short writing task 3 marks, long writing task 5 marks, grammar 4 marks, 12 बन जाता है। 13 12 आप लोगों के पास 25 बन जाता है। लिटरेचर आप लोगों के पास 15 मार्क्स की है। दो बुक आप लोगों के पास है, हॉर्नबिल और स्नैपशॉट्स। टोटल 40 बन गया। 10 मार्क्स का आप लोगों के पास ए एस एल, टोटल आप लोगों के पास बन जाता है 50। तो बस तैयारी करना स्टार्ट करो, जो जो बताया है यहाँ पर पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए।